नमस्कार दोस्तों, इस वक्त बलिया से बनारस की यात्रा हो रही है और चूँकि राजनीतिक दृष्टि से हम लोग बनारस की तरफ बढ़ रहे हैं। हमारे बीच कामेश्वर सिंह उर्फ मूलन दादा, जो विगत पाँच सालों से फेफना विधानसभा क्षेत्र के राजनीति में सक्रिय हैं, चूँकि सीनियर नेता हैं और इसलिए पुराने समय की राजनीति में, वर्तमान समय की राजनीति में क्या अंतर आया है, तो आइए हम बात करते हैं मूलन दादा जी से कि पहले की राजनीति में और आज की राजनीति में क्या अंतर है। मेरे विषय को आप समझ रहे हैं कि पहले की राजनीति में और आज की राजनीति में आपको किस तरह का अंतर दिखाई देता है।
जी। देखिए, पहले की राजनीति में जो कार्यकर्ताओं को, चाहे सम्मान आदमी को जो सम्मान, आदर, स्नेह, प्यार मिलता था, वो आज के राजनीति में वो चीज़ नहीं है। बिल्कुल वो अपने व्यक्तिगत स्वार्थ में अधिकांश नेता रहते हैं, कार्यकर्ताओं को और जनता के प्रेम को उतना केयर नहीं रखते हैं। यही आज और पुराने राजनीति में अंतर आ रहा है।
अच्छा नेताजी, वर्तमान समय में देखा जाता है कि राजनीति में धन और बल ये विशेष रूप रूप ले रहा है, जबकि पहले की जो राजनीति में थी लोग चल देते थे गांधीवादी तरीके से, हाथ जोड़ के, जनता के बीच रह के, जनता को विश्वास में लेके सरकार बनाते थे, विधायक बनते थे, सांसद बनते थे। लेकिन आज की राजनीति में पैसा, धन बल एक मायने रख रहा है, तो ये ठीक है राजनीति में या गड़बड़ है?
देखिए, अब जो आज पैसे बाहुबली का जो प्रयोग कर रहे हैं, पहले की राजनीति से बिल्कुल निरर्थक है। पहले के नेता पहले के नेता के अंदर जनता के प्रति जो प्रेम, आदर, स्नेह, घूम घूम के लोगों को दुख सुख में देखते थे, देते थे, उनका वो आज के नेताओं के अंदर वो चीज़ नहीं है। आज तो सिर्फ खाली पैसे और बाहुबली का ही प्रयोग कर रहे हैं लोग, जनता से उतनी लगाव नहीं रख रहे हैं।
अच्छा, दूसरी बात, क्या जनता भी कहीं ना कहीं विधायक और सांसद को चुनने में परहेज, मतलब कहीं ना कहीं शिकायत रह जाती है क्या, या कहीं ये देखा जाता है कि वो समझ नहीं पाते हैं लोग कि हम किसे अपना वोट दें? तो क्या आज की जो राजनीति व्यक्तित्व पे है या राजनीतिक दलों पर है?
देखिए, आज की जो राजनीति है, एक सत्य पूछिए तो व्यक्तित्व पर तो है, और पहले की राजनीति व्यक्तित्व पर नहीं थी, वो जनता के प्रति थी। आज जनता क्या करे भाई, अब यही सोच के जनता संसद, विधायक, मंत्री अपना वोट दे के बनाती है कि भाई ये हमारे सुख दुख में भा हमारे साथ ये रहेंगे, लेकिन वो कुछ देखने को आज नहीं मिल रहा है।
नहीं मिल रहा है तो जैसे बात होती है कि वर्तमान में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं तो एक तरफ बात होती है एनडीए की और दूसरी तरफ बात होती है इंडिया की। ये दो दलों को देखा जा रहा है, क्योंकि इंडिया में कई दलें हैं, उस दलों के सामने क्या चुनौती होगी, एनडीए के सामने जो बड़ा चेहरा है उनके सामने इंडिया के लोग कैसे लड़ेंगे, इंडिया गठबंधन की बात मैं कर रहा हूँ। तो ये दो फोकस होता है। जनता को भी ये मन में है कि सरकार किसकी बनेगी, किसकी सरकार बनानी चाहिए जिससे हमारा फ़ायदा हो। वहीं इंडिया का कहना है कि महंगाई, भ्रष्टाचार अब सब चरम सीमा पर है, किसानों को भी उनका लाभ नहीं मिल पा रहा है, ये चूँकि विपक्ष कहता है। वहीं सरकार ये कहती है कि हमने जो किया है आज तक किसी सरकार ने नहीं किया। ये ये जो बातें आ रही हैं उस पर आप संतुष्ट हैं?
देखिए, ये जो राजनीति में जो बातें आ रही है कि सरकार कुछ विकास का काम नहीं किया, किसान को नहीं देखा, युवाओं को नहीं देखा, भ्रष्टाचार पर उतना केयर नहीं किया, तो इससे हम बिल्कुल इस चीज़ को पसंद नहीं करते हैं। क्योंकि कोई भी सरकार आती है तो वो अपने हिसाब से देश को चलाती है। और भ्रष्टाचार का जहाँ तक बात है, कोई भी ऐसा सरकार नहीं है कि जिसके सरकार में भ्रष्टाचार इस देश में नहीं हुआ हो। जो भी हाँ, कम बेसी की बात है, जो पहले भ्रष्टाचार था उसकी अपेक्षा आज के सर सत्ता में भ्रष्टाचार बिल्कुल कम है।
तो ये हो गई आपकी भाजपा के प्रति। आप कह रहे हैं कि इस सरकार में, मोदी सरकार में भ्रष्टाचार है लेकिन कम है।
हाँ हाँ, सरकार में भ्रष्टाचार कम है।
किस तरह का भ्रष्टाचार आप जानते हैं?
अब देखिए, भ्रष्टाचार जैसे ए, शासन के लोग करते थे, कर्मचारी करते थे, किसानों को, जनता को परेशान करते थे, काम करने करवाने में पैसा का दिक्कत आती थी, वो लेते थे, लेकिन वो चीज़ जितनी समस्याएं पहले थी वो आज के डेट में उतना नहीं है। बहुत सरकार के तरफ से संशोधन हुआ है और बहुत सख्त कार्रवाई के साथ सरकार चल रही है।
चलिए, एक चीज़ और आपने कहा कि चुनाव व्यक्तित्व पे भी मायने रखता है। अगर लोकसभा चुनाव सामने है, मई या मार्च या अप्रैल मई, जो भी जिस महीने में हो, तो व्यक्तित्व की बात आई, अगर कोई व्यक्तित्वशाली व्यक्ति अगर लोकसभा चुनाव में हो, वहीं एक तरफ भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार हो, वहीं एक तरफ इंडिया गठबंधन से जुड़ा कोई उम्मीदवार हो, ऐसे में व्यक्तित्व जो शाली व्यक्ति है, जो संघर्ष किया है, जो जनता के लिए दिन रात लगा है, चला है, समस्या देखा है और संघर्ष करता रहा है, क्या जनता उसको पसंद करेगी आपकी नज़र में?
जी, जो नेता संघर्ष किया है, जनता के बीच में रहा है, उसका व्यक्तित्व का चुनाव में, लोकसभा चुनाव में बहुत बड़ा असर पड़ता है, बहुत बड़ा उसका असर पड़ता है।
लेकिन जीत, जीत के करीब तो नहीं पहुंच पाएगा।
नहीं नहीं, अब अभी जो 2024 का चुनाव होने जा रहा है, इसमें मतलब ये समझिए कि सिक्सटी परसेंट जो प्रत्याशी खड़ा होगा उसका व्यक्तित्व का वोट उसको मिलना है, ये तो गारंटी है।
तो फिर जीत के करीब कहा जाएगा? जीत तो लाखों में होती है।
लाखों में होती है तो मतलब साठ परसेंट उसका व्यक्तित्व का वोट है और चालीस परसेंट पार्टी का और वोट रहेगा।
नहीं, मैं निर्दल की बात कर रहा हूँ,
निर्दल का अब कुछ तो व्यक्तित्व उसमें भी है, जैसे बहुत निर्दल
लेकिन कहीं ना कहीं चुनाव में फेल मार जाता।
नहीं मार जाते हैं, लेकिन व्यक्तित्व का तो है और उसमें पार्टी का भी सपोर्ट रहता है, इसलिए उनका आंकड़ा सही बढ़ जाता।
चलिए, आप पुराने नेता हैं, सीनियर नेता हैं, काफ़ी उम्र हो गया आपका। आपने बताया कि पाँच साल से राजनीति में हम सक्रिय हैं। सामने चुनाव है, पक्ष और विपक्ष की भूमिका में आरोप प्रत्यारोप आप सुन रहे होंगे, पढ़ रहे होंगे, देख रहे होंगे। सबसे गंभीर समस्या अब तो देश की बात हो रही है, चूँकि अगला चुनाव देश पर है, भारत पर है। भारत को और मजबूत कैसे बनाया जाए, भारत को बेहतर कैसे किया जाए, अब बात इसकी हो रही है। आपको लगता है कि आज की राजनीति में विकास है या कोसों दूर है?
नहीं नहीं, जो आप कह रहे हैं उसमें जो विकास की बात है, जहाँ वो विकास के बात पर अब वो तो अब जनता उसमें थर्टी परसेंट देख रही है कि फोर्टी परसेंट देख रही है, लेकिन आज इस देश के बारे में चिंता जनता कर रही है कि देश के लिए हमको क्या करना चाहिए, किसको वोट देना चाहिए, किसको नहीं देना चाहिए, उसी पर विचार करके जनता वोट चौबीस का करेगी।
तो मतलब आपके कहने का मतलब देश के, देश के लिए चुनाव होगा
हाँ, देश के लिए चुनाव होगा।
और इसमें व्यक्तित्व और नेतृत्व नेता।
व्यक्तित्व और पार्टी का कोई माने मतलब नहीं है, ये 2024 का चुनाव देश के लिए चुनाव होगा।
अच्छा, देश के लिए बेहतर चेहरा आपकी नज़र में कौन है?
अभी तो बेहतर चेहरा क्या बताएं आपसे, अब तो अपना अपना पक्ष विपक्ष चल रहा है, लेकिन वर्तमान में जो स्थिति आज देख रही है कि हम लोग का देश आज वर्ल्ड में जैसे ए, हर जगह हर जगह भारतवर्ष का नाम चल रहा है, उजाला सम्मान मिल रहा है, तो ऐसे तो आज के डेट में भाजपा ही सरकार है।
तो जिस तरीके से अभी मध्य प्रदेश चुनाव हो रहे हैं, वहाँ पे बड़ा विपक्ष पक्ष दोनों आमने सामने, दोनों का दावा है मध्य प्रदेश चुनाव में सरकार बनाने का। लेकिन कहीं ना कहीं ये भी चर्चा हो जाती है कि ये जो मध्य प्रदेश का चुनाव सहित जो अन्य पाँच राज्यों के चुनाव हो रहे हैं देश में, ये आगामी लोकसभा चुनाव का एक टेलर है। तो आपको क्या लगता है कि मध्य मध्य प्रदेश के चुनाव में सरकार मजबूत रहेगी या सरकार के सामने खड़े लोग जो विपक्ष की भूमिका निभा रहे हैं वो मजबूत रहेंगे?
अब देखिए, <clears throat> जो ये पाँच राज्यों में जो चुनाव हो रहा है, इसमें लोकसभा चुनाव का कोई माने नहीं रह जाएगा। इससे कोई अंतर पड़ने वाला नहीं, पक्ष जीते विपक्ष जीते, इससे कोई अंतर में लोकसभा का चुनाव में देश की भूमिका को जनता याद करती है और उसी के हिसाब से अपना मत प्रयोग कर।
मतलब आपके कहने का मतलब 2024 पे कोई मतलब नहीं है, ये राज्यों का चुनाव है, देश का चुनाव नहीं।
मतलब नहीं, हाँ, ये, ये राज्यों का चुनाव है, देश का चुनाव नहीं है। इससे लोकसभा चुनाव में कोई असर पड़ने वाला नहीं।
अच्छा, आप बात करते हैं कि बात उठती है कि उत्तर प्रदेश से कई प्रधानमंत्री बने, लेकिन आज भी उत्तर प्रदेश विकास के पथ पर है या कुछ कमी है या और कुछ करने की आवश्यकता है?
नहीं, देखिए, आज तो उत्तर प्रदेश जिस विकास पर है और इससे अच्छा विकास होगा ये भी आश्वासन मिल रहा है। आज जो उत्तर प्रदेश में विकास हुआ है बहुत ही अच्छा हुआ है, जबकि कोई सत्ता में आज तक उत्तर प्रदेश का ऐसा विकास नहीं हुआ था।
अच्छा, उत्तर प्रदेश में बात करें कि उत्तर प्रदेश में अगली लड़ाई क्या होगी? एक तरफ जदयू, समाजवादी पार्टी और लोक दल और भी सारे दल हैं। अभी तो बात हो रही थी विधानसभा चुनाव के पहले जो चर्चा थी कि नीतीश कुमार उसका नेतृत्व कर रहे थे और विभिन्न राज्यों में जाके बैठक कर रहे थे और अगली लड़ाई की भूमिका तैयार कर रहे थे और किस तरीके से आगामी लोकसभा चुनाव लड़ा जाए, कहीं बंगाल तो कहीं उत्तर प्रदेश तो कहीं अन्य राज्यों में नीतीश कुमार का दौरा चल रहा था। तो ऐसे में एक तस्वीर सामने आ रही थी कि लोकसभा चुनाव को लेकर जितने राजनीतिक दल हैं, अधिकतर राजनीतिक दल एक मंच पर होंगे और आगामी लोकसभा चुनाव में ये जमकर लड़ाई लड़ेंगे। लेकिन मध्य प्रदेश के चुनाव में देखा गया कि ये बिखर गए, तो क्या लग रहा है कि लोकसभा चुनाव में एक हो पाएंगे?
देखिए, अभी तो वर्तमान जो स्थिति दिखाई दे रही है लोग कि ये लोग का महागठबंधन अभी सक्सेस नहीं है। अब आगे क्या होगा अब ये तो देखा जाएगा, लेकिन अभी वर्तमान जो स्थिति है लोकसभा चुनाव के लिए महागठबंधन तैयार हो रहा है, इसमें कोई पार्टी से किसी का मतामत नहीं मिल रहा है, सब अपने स्वार्थ के बस में अपना पापड़ बेल रहे हैं।
दोस्तों, इस वक्त हम गाजीपुर पहुंच चुके हैं। अब हम लोग गाजीपुर से आगे बढ़ेंगे। एक अंतिम सवाल है मुल्लन जी, अंतिम सवाल है कि जो भी सरकार ने किया, जो भी आप देख रहे हैं, सुझाव के रूप में कि आगामी जो लोकसभा चुनाव हो रहे हैं, जनहित में जनता के लिए क्या बेहतर होना चाहिए, दो तीन सुझाव हम आपसे चाहते हैं।
जी। देखिए, <clears throat> Lok Sabha Lok Sabha चुनाव में जनता का जो सुझाव और जो इच्छा है, जनता अपना मन में बैठा के रख लिया है कि हमको 2024 में क्या करना है। भले ही जितनी सारी पार्टियां हैं वो अपना अपना मतामत दे रही है।
नहीं, मैं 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 विकास की बात सुझाव के रूप में, मतलब जनता की समस्या क्या है, जनता क्या चाहती है, क्या आपको लगता है देश में क्या कमी रह गई जो पूरा होने की आवश्यकता है?
देश में अब कमी जो कुछ भी थोड़ा बहुत जनता के नज़र में दिखाई दे रहा है, कमी जो हो बचा है वो 24 चुनाव के बाद वो पूरा हो जाएगा।
नहीं, कमी में क्या दिख रहा है आपको? दिख रहा है नहीं आपको?
अभी तो वर्तमान क्या कमी दिखाई हमको तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है।
दोस्तों आगे भी बात होगी, चूँकि सफ़र लंबा है और हमारे साथ कई नेता इस गाड़ी में बैठे हुए हैं, हम सबसे बात करेंगे। लेकिन अभी हमारी जो बलिया से गाजीपुर तक का सफ़र रहा, उसमें हमने मूलन उर्फ दादाजी से मैंने बात किया, मूलन दादाजी से। उन्होंने बताया कि अगली देश में सरकार किसकी होगी ये तो जनता तय करेगी, क्योंकि चुनाव बड़ा ही रोचक होने वाला है, आगामी लोकसभा चुनाव। देश को क्या चाहिए, देश को कैसा नेता चाहिए, वो जनता तय करेगी। फिर हम आपसे जुड़ेंगे, तब तक के लिए इतना ही। जुड़े रहें Ballia Aajkal से। मैं रोशन जायसवाल, नमस्कार।